नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education में आपका स्वागत है। मेरा नाम है Vineet Sagar. Class 12 NCERT polity की किताब चल रहा था, chapter 8 environment and natural resources चल रहा है। तो अभी तक हमने इस चैप्टर में क्या डिस्कस किए दोस्तों? Basically environmental concerns in global politics हम डिस्कस कर रहा है। तो सबसे पहला टॉपिक हमने डिस्कस किया था protection of global commons. Global commons मतलब क्या होता है ये हमने देखा था। कॉमन्स मतलब ऐसे रिसोर्सेस है जो कोई और नहीं करते हैं, रादर एक कम्युनिटी उसे शेयर करते हैं। फॉर एग्जाम्पल हमने अंटार्कटिका के बारे में डिस्कस किए थे, ठीक है। फिर हमने पिछले क्लास में कॉमन बट डिफरेंशिएटेड रिस्पॉन्सिबिलिटीज वाला जो कॉन्सेप्ट है वो क्या है देखा। क्या है कॉमन बट डिफरेंशिएटेड रिस्पॉन्सिबिलिटीज या फिर सीबीडीआर? मतलब देखिए रिस्पॉन्सिबिलिटीज कॉमन है बट डिफरेंशिएटेड है। इसके लिए मैंने एक सबसे अच्छा एग्जाम्पल दिया था, जैसे कि आज जो इंटरनेशनल क्लाइमेट एग्रीमेंट्स वगैरह होता है जिसमें हर एक कंट्री को टारगेट्स दिए जाते हैं कि आप कितना ग्रीन हाउस गैस एमिट कर सकते हैं, क्लाइमेट चेंज को टैकल करने के लिए आपकी तरफ से क्या-क्या कंट्रीब्यूशंस होना चाहिए, होते हैं ना। तो जब ये टारगेट्स दिए जाते हैं या फिर डेडलाइंस दिए जाते हैं तो हर एक कंट्री के लिए सेम नहीं दिए जाते हैं। डेवलप्ड कंट्रीज के लिए जो टारगेट्स है वो थोड़ा ज़्यादा होता है और डेवलपिंग कंट्रीज के लिए कंपैरेटिवली कम होते हैं। इसका रीज़न क्या है दोस्तों? क्योंकि आज जो क्लाइमेट चेंज हुआ है, आज जो ग्लोबल वार्मिंग हुआ है, उसके लिए रिस्पॉन्सिबल डेवलप्ड कंट्रीज है, डेवलपिंग कंट्रीज नहीं है। तो ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी भी उनका होना चाहिए ना। तो इसे बोलते हैं basically common but differentiated responsibilities, ठीक है। तो I hope आपको पिछले क्लास में ये कॉन्सेप्ट क्या है समझ में आ गया होगा। तो अगला टॉपिक है common property resources. Common property मतलब क्या होता है दोस्तों? Common property represents common property for the group. एक ग्रुप के लिए जो कॉमन प्रॉपर्टी है, सबका राइट्स है जिसमें, उसे आप कॉमन प्रॉपर्टी बोल सकते हैं। मैं आपको एक एग्जांपल दूंगा तब आपको अच्छी तरह समझ। ये देखिए दोस्तों, ये है सेक्रेड ग्रूव। सेक्रेड ग्रूव क्या होता है? ये बेसिकली ट्रेडिशनल साइट्स होते हैं जहां पे वर्शिप होता है, नेचर का वर्शिप होता है। बेसिकली उधर जो कम्युनिटी रह रहा होगा वो नेचर को प्रोटेक्ट करेंगे, नेचर को भगवान मानेंगे, ठीक है। जैसे कि आपने कुछ मूवीज वगैरह में देखा होगा, रिसेंटली एक मूवी रिलीज हुआ था ना, कांतारा। अब कांतारा मूवी में क्या दिखाया गया, वो एरिया को प्रोटेक्ट करते हैं लोकल कम्युनिटी जो है, और वो एक भगवान में, एक डीटी में विश्वास रखते हैं। तो ऑब्वियस सी बात है दोस्तों, कुछ रिलीजियस रीजंस के लिए उस एरिया को प्रोटेक्ट किया जाएगा। तो देखिए, protecting nature for religious reasons is an ancient practice in many traditional societies. काफी सारे ट्रेडिशनल सोसाइटीज में ये जो कॉन्सेप्ट है आपको देखने को मिलेगा, बेसिकली नेचर को वो प्रोटेक्ट करते हैं रिलीजियस रीजंस के लिए। So sacred groves in India that are parcels of uncut forest vegetation in the name of certain deities or natural or ancestral spirits. तो बेसिकली जो सेक्रेड ग्रूव्स होता है वो कोई एक डीटी का नाम पर होता है या फिर कोई नेचुरल और एंसेस्ट्रल स्पिरिट्स के नाम पर होता है, ठीक है। तो उधर जो कम्युनिटी रह रहे होंगे वो उस डीटी को वर्शिप करेंगे। उस डीटी को वर्शिप करने का मतलब यह है दोस्तों, वो एरिया को प्रोटेक्ट करना पड़ेगा, प्रिसर्व करना पड़ेगा, क्योंकि उस एरिया को वो सेक्रेड मानते हैं, ठीक है। तो ऑब्वियस सी बात है उस एरिया का ऑटोमेटिक कंजर्वेशन हो जाएगा, कोई उधर से पेड़ वगैरह काटेगा नहीं, है कि। So this model of conservation is known as community based resource management. आपने सुना होगा कम्युनिटी बेस्ड रिसोर्स मैनेजमेंट के बारे में। इसका मतलब यह है दोस्तों, एक कम्युनिटी एक पर्टिकुलर रिसोर्स को मैनेज करेंगे। तो इधर एक फायदा क्या है, अथॉरिटीज को ज्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है या फिर गवर्नमेंट को ज्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है दैट पार्ट ऑफ फॉरेस्ट को कंसर्व करने के लिए, क्योंकि ऑटोमेटिकली वो एरिया कंसर्व हो जाएगा, क्योंकि कम्युनिटी जो है उस एरिया को सेक्रेड मानते हैं। So some researchers believe that sacred groves hold the potential for preserving not only biodiversity and ecological functions but also cultural diversity. Obvious सी बात है दोस्तों, एक तो देखिए ये रिलीजियस बिलीफ की वजह से उधर का biodiversity, ecological function, basically ecosystem, वो सब अच्छी तरह प्रिजर्व होगा। एट द सेम टाइम एक कल्चरल डाइवर्सिटी भी प्रिजर्व हो रहा है, क्योंकि वो कम्युनिटी का कल्चर भी अलग होगा, यूनिक होगा, है कि नहीं। So basically sacred groves are a perfect example for common property resource systems. अब ये सेक्रेड ग्रूव्स का जो साइज है वो छोटा भी हो सकता है, बड़ा भी हो सकता है। कुछ सेक्रेड ग्रूव्स आपको ऐसे देखने को मिलेगा जो 100 एकर्स का है, और कुछ सेक्रेड ग्रूव्स ऐसा है जो एक एकड़ भी नहीं होगा, बहुत छोटा होगा। छोटा हो या बड़ा, कंजर्वेशन एंड प्रोटेक्शन 100% होगा, क्योंकि वो एरिया के साथ कुछ रिलीजियस बिलीफ या फिर कुछ ट्रेडिशनल बिलीफ अटैच्ड है, ठीक है। आप ही बताइए, जब आप एक पेड़ को भगवान मानोगे तो क्या वो पेड़ को काटोगे आप? ऊपर से वो पेड़ को आप प्रोटेक्ट करोगे, कंसर्व करोगे, है कि नहीं? So this is the basic concept of sacred grove. So Hindus commonly worshipped natural objects including trees and groves. Many temples are originated from sacred groves. देखिए दोस्तों, आपको पता ही है हिंदू रिलीजन में अगर आप दो तीन हजार पीछे भी चले जाओगे आपको ये पता चलेगा हिंदूज ने नेचुरल ऑब्जेक्ट्स को हमेशा वर्शिप किया है, चाहे वो रिवर हो, ट्री हो, माउंटेन हो, ग्रूव्स हो, है कि नहीं। So many temples also have originated from sacred groves. देखिए आज की डेट में इंडिया में कुछ फेमस टेम्पल्स वगैरह है ना, वो टेम्पल्स का ओरिजिन एक्चुअली कोई सेक्रेड ग्रूव से भी हुआ है, ठीक। बट अनफॉर्चुनेटली रीसेंट कुछ ईयर्स में ये देखने को मिला है दोस्तों, ह्यूमन सेटलमेंट का एक्सपेंशन की वजह से, एंक्रोचमेंट की वजह से सेक्रेड फॉरेस्ट का एरिया कंसिडरेबली कम हुआ है दोस्तों। आप देखिए जब पॉपुलेशन इंक्रीज होगा, ऑब्वियसली बात है वो पॉपुलेशन को रहने के लिए जगह भी चाहिए होगा, तो धीरे-धीरे वो जो फॉरेस्ट एरिया है उसे क्लियर करेंगे, उधर घर बनाएंगे और साथ-साथ में आजकल इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट भी हो रहा है जिसमें कई सारे फॉरेस्ट एरिया को डिस्ट्रॉय किया जा रहा है। तो ये सब की वजह से सेक्रेड ग्रूव्स का भी जो एरिया है वो कम हुआ है। And in many places the institutional identity of this traditional forest is fading with the advent of new national forest policies. मतलब देखिए, आजकल जो नए-नए फॉरेस्ट कंजर्वेशन पॉलिसीज वगैरह आ रहे हैं उसकी वजह से ट्रेडिशनल फॉरेस्ट का इंस्टीट्यूशनल आइडेंटिटी धीरे-धीरे फेड हो रहा है। मतलब देखिए, जैसे टाइम बीता जाएगा दोस्तों, नए-नए लोग आएंगे, नए-नए ऑफिसर्स आएंगे, वो अपने नए फॉरेस्ट कंजर्वेशन पॉलिसीज लेके आएंगे, वो पुराने प्रैक्टिसेस को क्वेश्चन करेंगे, वो बोलेंगे कि आप जो तरीके अभी तक फॉलो करते हुए आ रहा है वो आज की डेट में रेलेवेंट नहीं है, हमें कुछ नए तरीके अपनाना होगा फॉरेस्ट एरिया को कंजर्व करने के लिए। मतलब जैसे जैसे टाइम आगे बढ़ता रहेगा ना, ये ट्रेडिशनल प्रैक्टिसेस का रेलेवेंस जो है धीरे-धीरे कम हो जाएगा। और यही बात सेक्रेड ग्रूव्स को भी अफेक्ट किया है दोस्तों। And one more important problem is that managing sacred groves arises when legal ownership and operational control are held by different entities. अब देखिए, कोई भी एक प्रॉपर्टी का, कोई भी एक रिसोर्स का एक लीगल एस्पेक्ट भी होता है, कौन इसे ऑन करता है लीगली। वैसे देखा जाएगा तो जितने इस तरह के रिसोर्सेस है वो गवर्नमेंट का कंट्रोल में होता है, पर देखिए जब सेक्रेड ग्रूव्स की बात आती है तो वो कम्युनिटी ऑन करते हैं, है कि नहीं? तो गवर्नमेंट का कंजर्वेशन पॉलिसीज कुछ अलग होगा और कम्युनिटी का जो ट्रेडिशनल कंजर्वेशन पॉलिसीज है वो अलग होगा। तो ये हमेशा प्रॉब्लम क्रिएट करता है। मेरा कहने का मतलब यह है दोस्तों, देखिए वैसे सेक्रेड ग्रोव्स का लीगल ओनर्स कौन है? स्टेट है, पर सेक्रेड ग्रोव्स को मैनेज कौन करता है? वो कम्युनिटी मैनेज करता है। अब जो मैनेज करता है उन्हें पता होगा कि क्या तरीके हमें यूज करना चाहिए इस एरिया को प्रोटेक्ट करने के लिए, पर जो लीगल ओनर्स है दैट इज स्टेट गवर्नमेंट, वो बोलेंगे हमारा कंजर्वेशन पॉलिसीज कुछ अलग है, आप जो कर रहे हैं वो गलत है। तो बेसिकली ये सब की वजह से ये सेक्रेड ग्रोव्स का जो मैनेजमेंट है या फिर ट्रेडिशनल फॉरेस्ट का जो मैनेजमेंट है वो हमेशा थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक रहते हैं। तो बेसिकली मैंने आपको इधर एक कॉमन प्रॉपर्टी रिसोर्स का एग्जाम्पल दिया, ठीक है। सो कॉमन प्रॉपर्टी क्या है? It represents common property for the group. The underlying norm here is that members of the group have both rights and duties with respect to the nature, levels of use and the maintenance of a given resource. अब देखिए, कॉमन प्रॉपर्टी रिसोर्स का एक अंडरलाइंग नॉर्म है या फिर एक प्रिंसिपल है कि वो ग्रुप के जो मेंबर्स है उनका राइट्स भी रहेगा वो रिसोर्स के ऊपर, एट द सेम टाइम उनका कुछ ड्यूटीज भी रहेगा कि वो रिसोर्स को किस तरह प्रिसर्व करना है, प्रोटेक्ट करना है, यूज करना है, मेंटेन करना है। And through mutual understanding and centuries of practice, many village communities in India, for example, have defined members' rights and responsibilities. तो देखिए, सदियों से ये बात चल रही है दोस्तों, सदियों से अगर आप देखोगे हमारे देश में कई सारे ऐसे विलेज कम्युनिटीज है जो एक एरिया को कंसर्व करते हैं, प्रोटेक्ट करते हैं।
उन्होंने म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग से कुछ राइट्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज को डिफाइन करके रखा हुआ है। मतलब वो जहाँ रह रहे उस एरिया को लेके उनका क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है, वो एरिया को लेके उनका क्या राइट्स है, वो सब उन्होंने म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग से आपस में बात करके डिफाइन करके रखा हुआ है। इसका कोई लीगल बैकअप नहीं होगा, मतलब गवर्नमेंट का कोई भी डॉक्यूमेंट में आपको उनका राइट्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज के बारे में कुछ नहीं मिलेगा, पर उन्होंने सदियों से, ठीक है, ये डिफाइन करके रखा हुआ है कि उस एरिया को लेके उनका क्या राइट्स है, उस एरिया को लेके उनका क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है। समझ रहे हो आप? मतलब देखिए दोस्तों, फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए एक ट्राइबल कम्युनिटी है जो एक फॉरेस्ट एरिया में रह रहा है, ठीक है, अब सदियों से वो उसी एरिया में रह रहा है। अगर आप पाँच छः सात जनरेशन पीछे जाओगे वही लोग मिलेंगे आपको इधर। तो वो लोग सदियों से ये डिफाइन करके रखा हुआ है कि उनका क्या राइट्स है उस एरिया को लेके, उनका क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज है उस एरिया के प्रिजर्वेशन को लेके, ठीक है। और ये जो डिफाइन करके रखा हुआ है, उन्होंने कुछ रूल्स बनाया है, वो पास ऑन हो रहा है, generation, generation to generation pass on हो रहा है। मतलब ये बताया जा रहा है कि ये एरिया आपका है, इसे कंसर्व करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी आपका है। तो इसी तरह कॉमन प्रॉपर्टी रिसोर्सेज का जो कंजर्वेशन है वो बहुत अच्छी तरह हो रहा था। और ये जो मेथड है दोस्तों, ये अच्छा मेथड भी है, क्योंकि इससे जैसे मैंने आपको पहले बोला केवल बायोडाइवर्सिटी एंड इकोसिस्टम प्रिजर्व नहीं हो रहा है, ऊपर से एक कल्चरल डाइवर्सिटी भी प्रिजर्व हो रहा है। देखिए ट्राइब्स का जो कल्चर है, लैंग्वेज है, उसे भी प्रिजर्व करना जरूरी है ना। वो प्रिजर्व तब होगा जब उनका जो हैबिटेट है वो प्रिजर्व होगा। अब उनका हैबिटेट प्रिजर्व करने के चक्कर में एक फॉरेस्ट एरिया पूरा प्रिजर्व हो रहा है, प्रोटेक्ट हो रहा है, है कि नहीं? बट अनफॉर्चुनेटली ये combination of factors including privatisation, agricultural intensification, population growth and ecosystem degradation have caused common property to dwindle in size, quality and availability to the poor in much of the world. देखिए दुनिया भर में आजकल अगर आप देखोगे कॉमन प्रॉपर्टी रिसोर्सेस का जो साइज है वो ड्विंडल हुआ है, बेसिकली डिक्लाइन हुआ है। इसका रीजन क्या है दोस्तों? मेन रीजन तो ये है दोस्तों, आजकल जो पॉपुलेशन ग्रोथ हो रहा है, जैसे मैंने आपको पहले बोला, अगर पॉपुलेशन इंक्रीज होगा तो क्या होगा? ऑब्वियसली बात है लोगों को रहने के लिए जगह चाहिए ना। अब लोगों को रहने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा? फॉरेस्ट एरिया को क्लियर करना पड़ेगा, वन पॉइंट। सेकेंड पॉइंट, लोगों को खाने के लिए कुछ चाहिए, उसके लिए हमें फूड प्रोडक्शन करना पड़ेगा, एग्रीकल्चरल एरिया को इंक्रीज करना पड़ेगा। अगर आपको एग्रीकल्चरल एरिया को इंक्रीज, इंक्रीज करना है तो ऑब्वियस बात है फिर से आपको फॉरेस्ट एरिया क्लियर करना होगा। तो इस तरह पॉपुलेशन ग्रोथ की वजह से धीरे-धीरे जो फॉरेस्ट एरिया से वो क्लियर होते जा रहा है, है कि नहीं? रिसेंटली एक रिपोर्ट आया था, दुनिया में जितना फॉरेस्ट डिग्रेड हुआ है ना, वो डिग्रेड होने का मेन रीजन कोई इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट नहीं है, एग्रीकल्चरल या फिर कल्टीवेबल एरियाज का एक्सटेंशन की वजह से। बेसिकली एग्रीकल्चरल प्रोडक्शन इंक्रीज करने के लिए फॉरेस्ट एरिया को कन्वर्ट कर रहा है एग्रीकल्चरल एरियाज में। तो इसी तरह सबसे ज्यादा फॉरेस्ट एरिया का डिक्रीज हुआ है। ऐसा नहीं कि इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट की वजह से या फिर फॉरेस्ट फायर की वजह से आजकल फॉरेस्ट एरिया कम हुआ है। हम लोग एग्रीकल्चर फूड प्रोडक्शन को इंक्रीज करने के लिए फॉरेस्ट एरिया को क्लियर करके उधर क्या कर रहा है, कल्टीवेशन कर रहा है, ठीक है। इसके अलावा अगर आप देखोगे आजकल प्राइवेटाइजेशन भी ज्यादा हुआ है, मतलब बड़े-बड़े बिजनेसमैन, कॉर्पोरेट्स ये सब फॉरेस्ट एरियाज के पास में प्रॉपर्टीज को खरीदते हैं और धीरे-धीरे उस प्रॉपर्टी को एक्सटेंड करते हैं। तो इधर क्या हो रहा है दोस्तों, एक्चुअली जो कॉमन प्रॉपर्टी रिसोर्सेस है उसका एरिया कम हो रहा है और जो कॉमन प्रॉपर्टी है वो प्राइवेट हैंड्स में चले जा रहा है, है कि नहीं। तो ये सारे एक्टिविटीज की वजह से अगर आप देखोगे आजकल कॉमन प्रॉपर्टी का साइज, क्वालिटी एंड अवेलेबिलिटी कम हो रहा है दोस्तों। तो ये रहा कॉमन प्रॉपर्टी रिसोर्सेस के बारे में, आई होप आपको समझ में आ गया। तो अगला टॉपिक है India stand on environmental issues. देखिए अभी तक हमने environmental concerns in global politics के बारे में डिस्कस किए, अब हम ये देखेंगे इंडिया का स्टैंड क्या है एनवायरमेंटल इश्यूज के ऊपर, ठीक है। तो क्योटो प्रोटोकॉल से हम शुरू करेंगे। क्योटो ये जापान में एक सिटी है, उधर एक प्रोटोकॉल साइन हुआ था 1997 में। क्योटो प्रोटोकॉल का मेन ऑब्जेक्टिव ये था दोस्तों कि देखिए 1997 तक पूरी दुनिया को पता चला कि बहुत ज़्यादा CO2 emissions या फिर ग्रीन हाउस गैस एमिशंस हो चुका है, अब इसे कंट्रोल करना होगा। तो हर एक कंट्री को ये बताना होगा कि आप कितना ग्रीन हाउस गैस एमिट कर सकते हैं, कितना आपको कंट्रोल में रखना है, है कि नहीं। तो क्योटो प्रोटोकॉल 1997 में साइन हुआ। इंडिया ने क्योटो प्रोटोकॉल को साइन एंड रैटिफाई किया 5 साल के बाद, अगस्त 2002 को। मैंने आपको प्रीवियस क्लास में बताया था कॉमन बट डिफरेंशिएटेड रिस्पॉन्सिबिलिटीज के बारे में। ये जो कॉन्सेप्ट है क्योटो प्रोटोकॉल में आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि देखिए मैंने आपको बोला था डेवलप्ड कंट्रीज जो है वो ज्यादा रिस्पॉन्सिबल है global warming and climate change के लिए। तो क्योटो प्रोटोकॉल के थ्रू अगर आप डेवलपिंग कंट्रीज को बोलोगे कि आपको ग्रीन हाउस गैस एमिट नहीं करना है तो ये ठीक नहीं होगा ना। तो क्योटो प्रोटोकॉल में कॉमन बट डिफरेंशिएटेड रिस्पॉन्सिबिलिटीज देखने को मिला। Developing countries like India and China को क्योटो प्रोटोकॉल के रिक्वायरमेंट से बाहर रखा, because their contribution to the emission of greenhouse gases during the industrialization period was not significant. क्योंकि देखिए इंडिया चाइना जैसे कंट्रीज का कंट्रीब्यूशन कम था एक्चुअल इंडस्ट्रियलाइजेशन पीरियड में। इंडस्ट्रियलाइजेशन पीरियड मतलब जब ये डेवलप्ड कंट्रीज खुल्लम खुल्ला इंडस्ट्रियलाइजेशन कर रहा था, जिसके लिए उन्होंने बहुत ज़्यादा फॉसिल फ्यूल जलाए थे, बहुत ज़्यादा ग्रीन हाउस गैस एमिशंस हुआ था। तो इंडस्ट्रियलाइजेशन पीरियड में इंडिया चाइना जैसे डेवलपिंग कंट्रीज का ज़्यादा कोई कंट्रीब्यूशन नहीं था। बेसिकली कहने का मतलब यह है 1997 तक जो global warming and climate change हुआ उसके लिए इंडिया चाइना जैसे डेवलपिंग कंट्रीज रिस्पॉन्सिबल नहीं था, इसलिए उन्हें क्योटो प्रोटोकॉल के रिक्वायरमेंट से बाहर रखा। So this is actually CBDR, common but differentiated responsibilities. Common क्या है? क्लाइमेट चेंज को टैकल करना है, ग्लोबल वार्मिंग को कम करना है, that is a common responsibility, but सारे कंट्रीज को सेम रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं दिया गया, ठीक है, सॉरी सेम रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं बोल सकता, सेम टारगेट्स नहीं दिया गया या फिर सेम रिक्वायरमेंट्स नहीं दिया गया। देखिए बेसिक कॉन्सेप्ट क्या है ये आपको समझना चाहिए, बाकी आपके ऊपर आप कैसे लिखते हो, ठीक है। So, however, the critics of the Kyoto Protocol point out that sooner or later, both India and China, along with other developing countries, will be among the leading contributors to greenhouse gas emissions. आप देखिए दोस्तों, कोई भी एक इश्यू में कुछ लोग ऐसे रहते हैं जो हमेशा ऑपोजिशन में रहेगा, ठीक है। मतलब क्योटो प्रोटोकॉल में जब इंडिया एंड चाइना जैसे कंट्रीज को बाहर रखा, कुछ लोगों को ये जमा नहीं। उन्होंने बोला कि इंडिया एंड चाइना जो है most populous countries in the world है और बहुत जल्दी ये दोनों countries leading green house gas emitters होने वाला है। तो इन्हें अगर आप क्योटो प्रोटोकॉल से बाहर रखोगे फिर क्योटो प्रोटोकॉल का जो ऑब्जेक्टिव है वो कभी फुलफिल नहीं होगा। तो बेसिकली क्योटो प्रोटोकॉल से इंडिया एंड चाइना को बाहर रखने का ये डिसीजन को क्वेश्चन किया गया, पर इंडिया ने इस आर्ग्यूमेंट को काउंटर किया दोस्तों। कब? जून 2005 में जब जी एट मीटिंग हुआ था, तब India pointed out that the per capita emission rates of the developing countries are a tiny fraction of those in developed world. तो देखिए इंडिया ने साफ-साफ ये बोला कि देखिए अगर आप पर कैपिटा एमिशन रेट्स देखोगे, पर कैपिटा एमिशन मतलब क्या है, टोटल एमिशन को आपको पॉपुलेशन के साथ डिवाइड करना है। तो अगर आप पर कैपिटा एमिशन देखोगे ना, तो डेवलप्ड कंट्रीज का जितना पर कैपिटा एमिशन है उससे काफी काफी कम है डेवलपिंग कंट्रीज में। और आप बोल रहे हो इंडिया चाइना जैसे countries leading contributors to green house gas emissions होने वाला है, ये ठीक नहीं है। वैसे आपको और एक डाउट आया होगा, ये जी एट क्या होता है। देखिए आज के हिसाब से जी एट नहीं है, आज जी एट के जगह जी सेवन है दोस्तों, ठीक है। जी सेवन मतलब क्या है? जी सेवन मतलब सेवन कंट्रीज का एक ग्रुप है। वो सेवन कंट्रीज दुनिया का सबसे अमीर कंट्रीज है, सबसे इन्फ्लुएंशियल कंट्रीज है, सबसे पावरफुल कंट्रीज है, ठीक है, जिनका ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स वगैरह बहुत ज़्यादा है। वैसे कौन-कौन है जी सेवन में? USA, UK, France, Germany, Japan, Italy, ये सारे कंट्रीज है जी सेवन में। पर पहले और एक कंट्री था रशिया, ठीक है, तब ये जी एट था। रशिया को 2014 में शायद जी एट से रिमूव किया। क्यों? क्योंकि उन्होंने यूक्रेन का जो क्रीमियन पेनिनसुला है ना, उसे एनेक्स किया था 2014 में। तो इसके बाद जी एट ग्रुप से रशिया को बाहर किया, इसलिए अभी जी एट नहीं है, जी सेवन है। तो आप पूछोगे जी एट मीटिंग में इंडिया कैसे पहुंच गया? देखिए, कभी-कभी इंडिया जैसे जो इन्फ्लुएंशियल कंट्रीज है या फिर मेजर कंट्रीज है, उन्हें इस तरह के मीटिंग्स में बुलाते हैं एज एन ऑब्जर्वर, ठीक है। जैसे कि last year G seven meeting हुआ था, तब नरेंद्र मोदी जी को बुलाया था। तो जो भी है, जब जी एट मीटिंग हुआ तो इंडिया ने ये पॉइंट क्लियर किया कि इंडिया जैसे डेवलपिंग कंट्रीज का जो पर कैपिटा एमिशन रेट्स है वो काफ़ी कम है। आज भी अगर आप देखोगे वो काफ़ी कम है। इसके बारे में मैंने आपको प्रीवियस क्लास में बताया था शायद। So following the principle of common but differentiated responsibilities, India is of the view that major responsibility of curbing emission rests with the developed countries which have accumulated emissions over a long period of time. क्या बताया जा रहा है दोस्तों? वही बात बताया जा रहा है जो हम अभी तक डिस्कस कर रहे थे। मतलब India common but differentiated responsibility वाला प्रिंसिपल को फॉलो करते हैं और इंडिया का कहना यह है कि ग्रीन हाउस गैस एमिशन को कर्ब करने की मेजर रिस्पॉन्सिबिलिटी डेवलप्ड कंट्रीज के पास है, ना कि डेवलपिंग कंट्री के पास, क्योंकि डेवलप्ड कंट्रीज ने इतने सारे एमिशंस को एक्यूमुलेट किया है इंडस्ट्रियलाइजेशन पीरियड में। So India's international negotiating position relies heavily on principles of historical responsibility as enshrined in UNFCCC. UNFCCC क्या है? United Nations Framework Convention on Climate Change. तो UNFCCC में ये एनश्राइन किया है दोस्तों हिस्टोरिकल रिस्पॉन्सिबिलिटी के बारे में। हिस्टोरिकल रिस्पॉन्सिबिलिटी मतलब क्या है? मैंने आपको पहले बताया, मतलब डेवलप्ड कंट्रीज ने जो ऑलरेडी एमिशन करके रखा हुआ है और अब बाकी सारे कंट्रीज को बोल रहा है कि आप एमिशन कम करो, तो हिस्टोरिकल रिस्पॉन्सिबिलिटी किसका है? डेवलप्ड कंट्रीज का है। तो यूएनएफ ट्रिपल सी में भी ये हिस्टोरिकल रिस्पॉन्सिबिलिटी के बारे में लिखा हुआ है और इसी के ऊपर रिले करके इंडिया हमेशा बात करते हैं या फिर नेगोशिएट करते हैं। मतलब सारे डेवलप्ड कंट्रीज को इंडिया ये बोलते हैं हिस्टोरिकल रिस्पॉन्सिबिलिटी के बारे में आप भूल मत जाना, ये यूएनएफ ट्रिपल सी में भी लिखा हुआ है, ठीक है। So this acknowledges that developed countries are responsible for most historical and current greenhouse gas emissions and emphasizes that economic and social development are the first and overriding priorities of the developing country parties. देखिए ये सारे पॉइंट्स हमने पहले डिस्कस किया है। क्या बोला जा रहा है ना, देखिए एक तो यूएनएफ ट्रिपल सी ने हिस्टोरिकल रिस्पॉन्सिबिलिटी को एक्नॉलेज किया है, ठीक है, इतना clear. Now at the same time UNF triple C ने यह भी एम्फसाइज किया है कि economic and social development are the first and overriding priorities of developing countries. Developing countries का सबसे top priority green house gas emissions को कट डाउन करना नहीं है, बल्कि इकोनॉमिक एंड सोशल डेवलपमेंट है, ठीक है। तो इकोनॉमिक एंड सोशल डेवलपमेंट अगर करना है तो थोड़ा बहुत इंडस्ट्रियलाइजेशन करना होगा। अगर इंडस्ट्रियलाइजेशन करना है तो ऑब्वियस सी बात है उसे ग्रीन हाउस गैस एमिशंस होगा।
अब डेवलप्ड कंट्रीज ने ये economic and social development already करके रखा हुआ है, और वो कैसे किया? इंडस्ट्रियलाइजेशन से ही किया, उन्होंने ग्रीन हाउस गैस एमिट करके ही किया, उन्होंने सब करके बैठ गया और अब डेवलपिंग कंट्रीज को बोल रहा है तुम मत करो, ये ठीक नहीं है ना। तो इंडिया जैसे डेवलपिंग कंट्रीज ने ये क्लियर किया है हमारी top priority economic and social development है, और ये बात U N F triple C ने भी माना है, है कि नहीं? अब देखिए दोस्तों, अब आपको ऐसा लग रहा होगा मैं क्या बोल रहा हूं। अगर इंडिया जैसे countries economic and social development के चक्कर में ये बोलेंगे कि हम तो फॉसिल फ्यूल जलाएंगे, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता ग्रीन हाउस गैस एमिट हो रहा है या नहीं, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता ग्लोबल वार्मिंग हो रहा है या नहीं, ये भी तो ठीक नहीं है ना, बिल्कुल ठीक नहीं है। इसलिए इंडिया जैसे डेवलपिंग कंट्रीज डेवलप्ड कंट्रीज को बार बार बोला है कि हम फॉसिल फ्यूल जलाना बंद करेंगे, पर हमारे लिए ऑल्टरनेटिव सोर्स ऑफ एनर्जी भी तो चाहिए। तो ऑल्टरनेटिव सोर्स ऑफ एनर्जी है रिन्यूएबल एनर्जी। अब देखिए रिन्यूएबल एनर्जी भी फ्री में नहीं आएगा, उसके लिए इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करना पड़ेगा, उसके लिए क्या चाहिए? पैसे चाहिए, पैसे। और पैसे किसको देना है? डेवलप्ड कंट्रीज को देना है। तो इंडिया जैसे डेवलपिंग कंट्रीज ने डेवलप्ड कंट्रीज को बार बार ये बोला है आप फिनेंसिंग करो, क्लाइमेट फिनेंसिंग करो। ये हमने प्रीवियस क्लासेस में डिस्कस किया था। तो बस बेसिकली मैं आपको कनेक्ट करने की कोशिश कर रहा हूं दोस्तों, किताब में लिखा नहीं होगा फिर भी आपको कनेक्ट करके पढ़ना है, that is the way forward. और हो क्या रहा है, डेवलप्ड कंट्रीज जो है वो केवल डायलॉग मारता है, एक्चुअली उन्हें बिलियंस ऑफ डॉलर्स फिनेंसिंग करना होगा अगर एक एनर्जी ट्रांजिशन करना है, बेसिकली फॉसिल फ्यूल से अगर रिन्यूएबल एनर्जी में ट्रांजिशन करना है तो बिलियंस ऑफ डॉलर्स का खर्चा है दोस्तों, और ये पैसे देना है डेवलप्ड कंट्रीज को। और डेवलप्ड कंट्रीज जो है ठीक से पैसे देते हुए नहीं है, थोड़ा बहुत देते हैं फिर बंद कर देते हैं, तो इसलिए प्रॉब्लम है। ठीक है, आप समझ रहे हो ना। So India is wary of recent discussions within UNFCCC about introducing binding commitments on rapidly industrializing countries such as Brazil, India and China to reduce their greenhouse gas emissions. तो क्या कह रहा है इधर, डेवलप्ड कंट्रीज आजकल ऐसे चक्कर में है कि ये रैपिडली इंडस्ट्रियलाइजिंग कंट्रीज है ना जो सबसे ज्यादा ग्रीन हाउस गैस एमिट कर रहा है, जैसे कि ब्राजील, चाइना, इंडिया, उनके ऊपर कुछ बाइंडिंग कमिटमेंट्स डालो ताकि वो ग्रीन हाउस गैस एमिट ही ना करे। तो इंडिया को ये सही नहीं लग रहा है। इंडिया का कहना यह है, ये जो डेवलप्ड कंट्रीज बोल रहे हैं ना डेवलपिंग कंट्रीज को या फिर रैपिडली इंडस्ट्रियलाइजिंग कंट्रीज को, it contravenes the very spirit of UNFCCC। देखिए यूएनएफसीसीसी के अंदर हमने सब क्लियर किया है, किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, किसको क्या करना चाहिए, फिर भी आप बोल रहे हैं हमारे ऊपर रिस्ट्रिक्शंस इंपोज करो, ये ठीक नहीं है। और एक डाटा अगर आप देखोगे ना, आपको ये पता चलेगा, ये जो डेवलप्ड कंट्रीज इंडिया जैसे कंट्रीज को बोल रहा है ये बिल्कुल रबिश है, क्योंकि अगर आप per capita carbon emissions check करोगे तो एक एस्टिमेट आया था कि 2030 तक इंडिया का पर कैपिटा कार्बन एमिशंस जो होगा ना वो ग्लोबल एवरेज का आधा ही होगा। 2030 तक इंडिया का पर कैपिटा कार्बन एमिशंस होने वाला है 1.6 टन, ठीक है, और 2000 में Global average of per capita carbon emissions 3.8 था। मतलब देखिए 2030 में इंडिया का जो पर कैपिटा कार्बन एमिशंस होने वाला है ना, वो 2000 में ग्लोबल एवरेज का आधा भी नहीं है। फाइनली ऐसा नहीं है कि क्लाइमेट चेंज को टैकल करने के लिए या फिर ग्रीन हाउस गैस एमिशंस को कम करने के लिए इंडिया कुछ कर नहीं रहा है। अगर कोई कर रहा है तो एक्चुअली वो इंडिया है दोस्तों। फॉर एग्जाम्पल इंडिया का नेशनल ऑटो फ्यूल पॉलिसी अगर आप देखोगे, it mandates cleaner fuels for vehicles. हम ये पेट्रोल डीजल वगैरह बंद करने वाला है, टाइम लगेगा फिर भी हम धीरे धीरे बंद करेंगे। आजकल इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को हम प्रमोट कर रहे हैं, है कि नहीं। 2001 में हमारा एनर्जी कंजर्वेशन एक्ट पास हुआ था, वो एनर्जी एफिशिएंसी को इंप्रूव करने के बारे में बात करती है। फिर 2003 में हमारा इलेक्ट्रिसिटी एक्ट पास हुआ था, वो रिन्यूएबल एनर्जी का यूसेज को एंकरेज करता है, है कि नहीं। फिर government national mission on biodiesel launch किया था। देखिए किताब थोड़ा सा पुराना, इसमें लिखा है government is keen to launch national mission on bio, biodiesel using 11 million hectares of land to produce biodiesel by 2011 2012। 2011 2012 तो बहुत पुराना हो गया। जो भी है इंडिया की तरफ से क्लाइमेट चेंज को टैकल करने के लिए काफ़ी एफर्ट्स रहा है दोस्तों। हमारा ग्रीन हाउस गैस एमिशंस को कट डाउन करने के लिए हमने काफ़ी सारे इनिशिएटिव्स ऑलरेडी लिया है दोस्तों। सोलार मिशन के बारे में मालूम होगा दोस्तों, बहुत ज़्यादा सोलार पैनल्स वगैरह ऑलरेडी बिछा रखा है हमने, ठीक है। इंडिया ने पेरिस क्लाइमेट एग्रीमेंट को राटिफाई किया था सेकेंड अक्टूबर 2016। क्या है पेरिस क्लाइमेट एग्रीमेंट या Paris climate accord? Basically global warming जो हो रहा है, एवरेज इंक्रीज ऑफ टेम्परेचर जो हो रहा है, उसे 2 डिग्री सेल्सियस के अंदर कंटेन कर, कंटेन करने की बात करता है कौन? पेरिस क्लाइमेट एग्रीमेंट। हो सके तो 1.5 डिग्री सेल्सियस तक, ठीक है। तो यह है पेरिस क्लाइमेट अकॉर्ड। इसमें भी इंडिया ने साइन किया सेकेंड अक्टूबर 2016 को। और इंडिया के पास अभी के हिसाब से largest renewable energy programs in the world है दोस्तों। वैसे लास्ट ईयर प्रधानमंत्री जी ने, लास्ट ईयर नहीं, लास्ट टू लास्ट ईयर 2021 में जब कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज 26 एडिशन हुआ था ग्लासगो स्कॉटलैंड यूनाइटेड किंगडम में, तो प्रधानमंत्री जी ने यह कमिट किया था कि 2070 तक इंडिया जीरो कार्बन एमिशन को अचीव करेंगे या फिर कार्ब नेट जीरो एमिशंस को अचीव करेंगे। इसका मतलब क्या है, इंडिया जितना कार्बन एमिट करेंगे उतना अब्जॉर्ब भी करेंगे, ठीक है। ये इंडिया की तरफ से कमिटमेंट हुआ है। और 2030 तक हम 500 गीगावाट रिन्यूएबल एनर्जी से जनरेट करने वाला है। तो बेसिकली देखिए इंडिया से सबसे ज्यादा कमिटमेंट्स रहा है दोस्तों एनर्जी ट्रांजिशन सेक्टर में। बेसिकली फॉसिल फ्यूल को खत्म करना और रिन्यूएबल एनर्जी को ज्यादा यूज करना, इस सेक्टर में इंडिया की तरफ से बहुत ज्यादा कमिटमेंट्स एंड कॉन्ट्रीब्यूशंस भी रहा है, ठीक है। एंड 1997 में इंडिया, 1992 में जो अर्थ समिट हुआ था ना रियो डे जेनेरो ब्राजील में, उधर जो एग्रीमेंट साइन हुआ था उसके इंप्लीमेंटेशंस को रिव्यू किया। मतलब क्लाइमेट चेंज को टैकल करने के लिए सारे कंट्रीज ये करेंगे वो करेंगे, इस तरह के एग्रीमेंट साइन हुआ था। वो एग्रीमेंट्स कहां तक इंप्लीमेंट हुआ ये देखने के लिए इंडिया ने उस, उन एग्रीमेंट्स को रिव्यू किया 1997 में। और इंडिया को यह पता चला there had been no meaningful progress with respect to transfer of new and additional financial resources and environmentally sound technology on concessional terms to developing nations. देखिए डेवलप्ड कंट्रीज ने उस टाइम पर ये एग्री किया था कि हम आपको क्लाइमेट फिनेंसिंग करेंगे और आपको हम साउंड टेक्नोलॉजी प्रोवाइड करेंगे डिस्काउंट रेट में, पर कुछ हुआ नहीं है, इंडिया को ये पता चला। और India finds it necessary that developed countries take immediate measures to provide developing countries with financial resources and clean technologies. तो इंडिया को ये लगता है दोस्तों ये बहुत ज़रूरी है डेवलप्ड कंट्रीज को एक तो क्लाइमेट फिनेंसिंग करना होगा और क्लीन टेक्नोलॉजीज को कंसेशनल रेट में डेवलपिंग कंट्रीज को देना होगा, अगर एक्चुअली वो ये चाहते हैं कि क्लाइमेट चेंज को टैकल करें, ठीक है। And India is also of the view that SAARC countries should adopt a common position on major global environment issues so that the region's voice carries great weight. तो इंडिया को ये भी लगता है दोस्तों अकेला बोलना से कुछ नहीं होगा, हमारा जो South Asian Association of Regional Countries है, ठीक है, उनको एक साथ एक कॉमन पोजीशन अडोप्ट करना चाहिए जो भी मेजर ग्लोबल एनवायरमेंटल इश्यूज है उसके ऊपर, और हम एक साथ बोलेंगे कि ये हमारा डिमांड है। अब देखिए साउथ एशिया में कोई डेवलप्ड कंट्री तो नहीं है ना, सारे डेवलपिंग कंट्रीज है कि नहीं, तो हम एक साथ बोलेंगे डेवलप्ड कंट्रीज हो, कंट्रीज को कि ये हमारे डिमांड्स है, ये आपको इंश्योर करके देना ही होगा। तो दोस्तों that's it, अभी के लिए इस क्लास को मैं फिनिश कर रहा हूँ। I hope आप मुझे फॉलो कर पा रहे हैं। अगले क्लास में अगला टॉपिक हम डिस्कस करेंगे एनवायरमेंटल मूवमेंट्स वन और many. Till then bye bye, have a nice day.